हाई एवरीवन वेलकम टू माई चैनल आज फिर से एक बहुत इजी डिजाइन लेकर आई हूँ इसको आप किसी भी स्वेटर कार्डीगन चाहे आप फ्रॉक पे डालिए किसी पर भी डाल सकते हैं बच्चों के बड़ों के किसी पर भी डाल सकते हैं तो यह बनाने में बहुत इजी है और सिर्फ चार लाइन का डिजाइन है इसके लिए आपको चार चार के मल्टिपल फंदे लेने होंगे और लास्ट में आप दो एक्स्ट्रा ले लेंगे यानिकी चार फंदो के मल्टिपल प्लस दो आप एक्स्ट्रा डिजाइन के लिए लेंगे और दो फंदे सीधा ही बनाइंगे हर बार ब messenger क्षटी साीड्य को शुरू होगी तो यह जो पहली लाइन है क्षसीधी साइड में पूरा सीधा बुनेंगे इस तरीक से से जिद्री बगर चीनले crater मेंने कि लिद्राप की लइन करें कि दिद्राइन शुजंट बाम उनिप송र में सारे बड़ी लाइन के अक टैये कि अ पिछ भी करें दिजाम कि सब्सक्राइब इसे बार इसे दिजाइन को स्टार्ट करना है तो उसके लिए ये पहला जो हमारा फंदा है जिसको हमने साइड में रखा हुए अगर आपने रखा है तो आप एक फंदा ऐसी उतार लीजे उसके बार दिजाइन को शुरू कीजे तो धागा ऐसे लपेटेंगे और दो फंदो को उल्टा बना दो फंदे उल्टे फिर दागा लपेटेंगे ऐसे और इन दो फंदो को उल्टा बना के ऐसे जो लपेटा हुए दागा ऐसे दिखेगा उसको इन दो फंदो के उपर से उतार देंगे ऐसे करके फिर दो फंदे उल्टे एक और दो फिर दागा लपेट के ऐसे इन दो फंदो को उल्टा बनाएंगे और लपेटावा धागा इन दोनों के उपर से उतार देंगे दो फंदे उल्टे ऐसी करके हम पूरी लाइन को पूरा करेंगे धागा लपीटा दो फंदे उल्टे गनाये हैं और ये लपीटा वा धागा इन दो फंदों के उपर से उतार देंगे फिर दो फंदे उल्टे फिर ऐसे करेंगे ये दो फंदे में ऐसे करेंगे और फिर जो ये धागा है इसके उपर से उतार देंगे अब एक फंदा लास्ट में आपका उल्टा बचेगा अब पूरी सीधी लाइन को सीधा बुनेंगे सीधी साइड में पूरी लाइन को प्लेन सीधा बनाएंगे फंदा उतार के पूरी लाइन सीधी सीधी ऐसे करके तीसरी लाइन में उल्टी साइड में इसके अ मन देखिए, अब यहां पर हम जो दो फंदों में हम डिजाइन बना रहे था उनको प्लेन बना रहे था उन में डिजाइन बनाएंगे, दो भाषिक और दो फंदे बनाạnh लिए और शोपी ना इंट ने साहिए TVA, और जो लपेटावा धागा है वो इन दोनों के उपर से उतार देंगे फिर से दो फंदे उल्टे धागा लपेटेंगे ये दो फंदे उल्टे बनाएंगे और ये लपेटावा जो धागा है ये इन दोनों के उतार देंगे फिर से दो फंदे उल्टे धागा लपेटेंगे इन दो को उल्टा बनाएंगे और इसके उपर से ये धागा उतार देंगे ऐसी करके हम तीसरी जाइन को पूरा करेंगे फिर धागा लपेट के दो फंदे उल्टे और जो यह दागा लपीटा हुआ है इसको इनके उपर से उतार देंगे बस यही डिजाइन है और यही आपको करते हुए जाने लास्ट में आपके पास तीन फंदे बचेंगे उनको हम ऐसे बना देंगे तीनों को उल्टा बनाएंगे यही चार लाइन्स है और यही आप रिपीट करते हुए जाएंगे इस तरीके से आपका डिजाइन बनता हुआ जाएगा तो फिर बनाएए डिजाइन पसंद आयागा तो लाइक कीजिएगा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बैल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आपको मेरे सारे वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सकें मैं मिलूँगी नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई